वेलकम फ्रेंज दोस्तों अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरू सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरू प्रेस करिएगा ताकि एक भी वीडियो आपसे मिस्स नहों दोस्तों ये अभी तक का मेरा सबसे चोटा वीडियो है पर बिलिय में बहुत गहरा वीडियो है और इसमें मैं मोड्स ओफ लिविंग पर बात करना चाहूँगा survive, retrieve, thrive I repeat survive, retrieve, thrive यह क्या है? दोस्तों यह modes of living है modes of living मतलब हम हर दिन किस mode में जीते हैं इन तीनों को अगर हमें समझना है तो हमें time and energy को समझना होगा हम सबने सुना है हम सबने सुना है कि time is money time is money but मैं नहीं मानता हूँ माना कि money is valuable but time is invaluable जो पैसा है वो मुल्यवान है पर समय बह मुल्यवान है इसलिए time is very very limited we should focus on we should only focus on what we can control, create and change and ignore what we cannot control, create and change और जब हम उस चीजों पर धियान देते हैं जिसे हम नहीं बदल सकते हैं बहतर नहीं कर सकते हैं बदलाव नहीं कर सकते हैं और आपने यह सुना होगा कि God lies in detail, devil lies in detail भगवान भी बारीकियों में बसता है और शैतान भी बारीकियों में बसता है यह हम पर निर्वर करता है कि हम उन बारीकियों का क्या करें जब हम उन चीजों पर ध्यान देते हैं जिसे हम control कर सकते हैं, create कर सकते हैं और change कर सकते हैं तो हम धीरे-धीरे उन बारीकियों को समझने लगते हैं, जिससे हम thrive करने लगते हैं, thrive mode में आते हैं और उस mode में हमें सफलता मिलती हैं. तो दोस्तो हमें सिर्फ अपने जीवन को हर दिन analyze करना है कि हर दिन हम किस mode में जीते हैं, जाने आन जाने आप आएंगे कि हम ज्यादातर survival mode में जीते हैं, जहांपे हम उन चीजों को control करने की कोशिश करते हैं, ज्यादातर उन चीजों के focus करते हैं, concentrate करते हैं, जिसे हम control नहीं कर सकते हैं, create नहीं कर सकते हैं, और change नहीं कर सकते हैं, तो हमें सिर्फ इतना ही करना है, हमें रिट्राइब मोड में आना है, हमें उन चीज़ों पर करना है जिसे हम बदल सकते हैं बेटर कर सकते हैं सुदार सकते हैं प्रभाव सब्सक्तर और सब है और बदल सकते हैं और हम दीरे-दीरे पाएंगे कि सवलता हमारे कदम चुनती है दोस्तों यह जे आगर वीडियो आपको अच्छा लगा होतो इसे जरूर शेर करिएगा